लेबनान का हिजबुल्ला लगतार इसराइल के भीतर घुस कर एक के बाद एक ड्रोन ओपरेशन कर रहा है और धीरे धीरे करके अब हिजबुल्ला के पास इसराइली सेना के कई सम्वेदंशील धिकानों की जानकारी आ गई है इसके अलावा इसराइल में कहां कौन सी कमांड है और कहां पर हथियार बनाने वाली कंपनियों के कार खाने है ये सब घुबुल्ला को पता है हिजगुला का कहना है कि कबजे वाले फिलिस्तीन में आईडियफ ने कहां पर एर डिफेंस सिस्टम तेनाद कर रखे हैं इसकी जानकारी उसके पास है और अगर इस्राइल ने हिजगुला से युद्ध किया तो ये जंग इस्राइल को बहुत भारी पड़ जाएगी ये बात हम नहीं कह रहें बलकि इस्राइल नैशनल सेक्योरिटी स्टडीज यानि आइन एसेस ने की है आइन एसेस का कहना है कि अगर इस्राइल ने हिजगुला के साथ युद्ध लड़ा तो हिजगुला के बड़े पैमाने पर हवाई हमले इस्राइल को बेहद ही गंभीर नुकसान पहुचा सकते हैं आइन एसेस का कहना है कि हिजगुला ने 8 अक्टूबर 2023 के बाद से 5000 से ज्यादा रॉकेट, मिसाइल और ड्रोन इस्राइल की तरफ दागे हैं इसमें भारी तबाही मचाने वाले गोले, रॉकेट और डायरेक्ट फायर प्रोजेक्टाइल्स हैं हिजगुला ने इसराइल पर एंटी टैंक गाइड़ेड मिसाइल से भी हमला किया है हिजगुला के इन हमलों में 29 इसराइलियों की मौत हुई है और इंफरास्रक्चर को गंभी रूप से नुक्सान भी हुआ है हालकि INSS कา कहना है कि HEJBULLA के हमलों का ज्यादत अरसर सेटिलमेंट्स और प्らमुक शेर कीरियर्श शमोना पर पड़ेगा जहां पर युद्ध का खत्रा मन्रा रहा है और इस इलाके में इजरायल के 28 सेटिलमेंट्स और केरियर्श शमोना आते हैं हाला कि यहां से नागरे का अबादी को पहले ही निकाल दिया गया है, लेकिन हिजगुला के हमलों की वज़ा से सेटलर्स इन इलाकों में अभी तक वापस नहीं लोट पाए हैं। अब हिजगुला के पास देड़ लाक से ज्यादा मिसाइले, रॉकेट्स और अन्य घा तक हतियार हैं। अब ही तबाही मचाई जा सकती है। और अगर ये जंग एक महीने तक कुछी तो इस से इसराइल को गंभीर नुकसान हो सकता है। वहीं इसराइल की बात की जाए तो IDF के एर डिफेंस सिस्टम एक दिन में हजारों हवाई हमलों का सामना कर सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं कि आइर डिफेंस सिस्टम सभी हमलों को इंटरसेप्ट कर पाएं। ऐसे हालातों में इसराइल के पास एर डिफेंस सिस्टम की कमी पड़ जाएगी। और इसके अलावा इसराइल के उपर इरान, सीरिया, इराग और यमन से भी हवाई हमले हो सकते हैं। और इस स्थिती में इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम फेल हो सकता है। सिर ऑफेंस सिस्टम की पराइब हो सकते में इसराइब झाल झाल